आप सभी का एक बर फिर से स्वागर थे MS Word के इस वीडियो चीरीज में तो guys हम लोग continue कर रहे थे with our review tab और आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे हमार last two group जो की है compare and protect so as of now let us open our word and start with our compare group तो यह हम लोग के लिए compare group तो compare नाम से आप लोगो समझ में आ रहा होगा basically इसमें हम लोग क्या करते है अगर आप लोग के पास दो अलगला document है अगर आप लोग उसको compare करना चाहते हो कि दोनों में क्या changes है क्या difference है तो आप लोग कैसे कर सकते हो for example मैंने आप एक डूकुमेंट अपने लिए बना लिया यह हो गया में लिए को जो भी एक random डूकुमेंट तो यह डूकुमेंट कौन सा है मेरे लिए यह मेरे लिए डूकुमेंट टू तो इसको मैं कर दूँगा copy करने के बाद में एक नया डूकुमेंट क्रेट कर लूँगा by pressing Ctrl N आप लोग देश सकते हैं मेरे लिए क्या है डूकुमेंट 3 तो मैंने यह पर कर दिया इसको paste करने के बाद अगर आप लोग यह पर कोई चेंज करोगे सब्सक्राइब करने के बाद अगर आप लोग चाहते हो कि नहीं मुझे अभी दो कॉम्पेर करना है तो कंपैर करने के लब लोग क्या करोगे सब से पहले मैं जो मे डूकुमेंट 2 था उतको मैं उपन कर लेता हो एंड आप लोग यह पर जाके सिलेक्ट करना होगा कंपैर में तो कंपैर बिटीन टू वर्शन सब डूकुमेंट तो यह पर मैंने कर दे सिलेक्ट तो यह पर जैसे आप लोग क्लिक करोगे आप लोग देख सकतो पहला option क्या यह पर आप लोग के पास वह है ओरिजिनल डूकुमेंट और एक है अप लोग के लिए रिवाइज डूकुमेंट तो ओरिजिनल डूकुमेंट मैं आप लोग को ओरिजिनल डूकुमेंट देना है तो फॉर देर में ड्रॉप्दान में क्लिक करोंगा क्लिक करने के बाद यह पर आप लोगो सेलेक करना होगा प्लोग का ओरिजिनल डोकुमेंट जो कि यह मेरा डोकुमेंट टू मैंने यह सिलेक कर लिया मेरा ओरिजिनल डोकुमेंट एन देन आप लोगो सेलेक करना होगा रिवार्श डोकुमेंट तो यह कौन सा था मेरे लिए वो था डोकुमेंट 3 मै तो जैसे आप लोग यह पर OK करोगे, तो आप लोग देख सकते हो, यह है आप लोग के लिए दो डुकुमेंट के बीच में तो यह है यह पर देखा क्या लिखा हुआ रहे हैं, मैंने क्या इंसरो क्या को यह कंपेरेजन बलब पार्ट जो समझ में आ गया होगा तो यह भी काफी इंपोर्टेंट है देन यह बिसिक्री कहां पर यह उस होता है सब्सक्राइब के पास दो कुछ एग्रीमेंट बगरा था आप लोग को दो अलगा ग्रूप में देना है तो आप लोग दो एग्रीमे जो कि है प्रोटेक्ट मैं इसको कर देता हूँ क्लोस पहले तो क्लोस करने के बाद मैं यहां पर मेरे लिए एक नया डॉकुमेंट फिर से ओपन कर लेता हूं तो यह मेरे लिए डोकुमेंट 7 अपलोग देख सकते हूं तो यहां पर आप लोग को अभी आना फिर से क्या है आने केसा ए द्लनहें 12 में काम कुछ किुछ रेंडम टेक्स अव देन हो टेक्स देन आप लोगो जाना है प्रोटेक्ट में अपलोग पास एक ऑप्षिंनि Ведь हदृू सकते हो तो यहां पे आप लोग करना है क्लीक करोगे आप लोगर पास एक आप्षिंदी देखेग कि कोई भी आया तो सिब मेरा डोकुमेंट जो देख सके वो पर सके लेकिन उसमें कोई चेंजेस ना कर सके तो उसके लिए क्या करना होगा यह जो चेक बटन है इसको आप लोगो करना होगा क्लिक तो जैसे आप लोग यह पर क्लिक करोगे आप लोग के पास एक एडिशनल जैसे आप लोग आप यह स्टार्ट करोगे आप लोग के पास एक पसवर्ड देने का option आएगा सबस्क्राइब पसवर्ड दे दिया 12345 पसवर्ड को confirm करना होगा 12345 जैसे आप लोग भी इसको OK करोगे तो जैसे मैंने इसको कर दिया OK आप लोग भी यह जो डूकुमेंट है इस को आप लोग चेंज नहीं कर पाऊगा अगर मैं इसको सिलेक करके मैं अपने कीबोर से डिलीट या बैक स्पेस करूंगा यह डिलीट नहीं होगा अगर आप लोग होम टेप में जाओगे तो आप लोग देख सकते हो जो आप लोग का फॉंट है सबकुछ डिजेबल है आप आपलोग चाहते हो कि हाँ अभी यह अप लोग को खोधी डिलीटिंक करना है तो पास्वर्ट तो हटाना परेगा भाई तो पास्वर्ट हटाने के लिए क्या करना होगा अपandどう को जाके यहाँ पर करना होगा सिलेक्ट स्ट आप्र प्रोटेक्शन नीचे अप लोग देख स जैसे आप लोग इसको करोगे ओके तो यह जो आप लोग का प्रोटेक्शन है वो चला जाएगा अप लोग इसको फिर से इडिट कर सकते हो यह देखो मेरा यह पके प्रोटेक्शन दिखाऊंगा और चाहते हो कि आपके पास कोई फाइल हो कोई खोई और ऑपन करें तो यह पस्वेर्ट्वर्ट करोगे कुछ परसनल फाइल है फॉछ इम्पोर्टेंट फाइल है तो यह जो फाइल है इसको पहले सेप करना होगा सेप करने के लिए कहा प पतंब कुलिक किए न सब्सक्राइब कर दोटेकर द्यासन लेयरा नाम आप भी दिख सकते हो मैंने दिया only आप लोग को जाना है था यह जो टूल आप्षिन अप लोगो दख दिख रहा है तूल में जाना है जाने के बाद आप लोगए फें जाना होगा general option general option में आप लोग जाओगे तो आप लोग यह पर देख सकते हो आप लोग को यह पर क्या दिख रहा है password to open अगर आप लोग चाहते हो कि हाँ यह file open कर लेकर कुछ password चाहिए तो आप लोग यह पर password दे सकते हो मैंने देदे 12345 देन अप लोग को यह पर और कुछ चेंज करने का जूरत नहीं है अप लोग को directly करना है okay तो जैसे अप लोग यह पर okay करोगे आप लोग यह पर दूबारा जो आप लोगने password दिया था उसको रिएंटर करना होगा मैंने दे दिया 12345 और मैंने कर दिया इसको okay जैसे आप लोग इसको okay करोगे यह अभी तक घूम रहा है यह सेब हो जाएगा अभी तो यह जो मेरा फाइल है वो सेब हो गया है देन अगर अप लोग यह वाला फाइल को फिर से ओपन करना चाहता हूं मैं इसको कर दूँगा close जिसना भी फाइल है में सब को close कर देता हूं कि यह अपे कुछ आ रहा है word not responding चलो यह हो गया है देन मुझे यह आपे जाना है desktop में तो मैं आप जाओंगा desktop में यह है मेरे लिए desktop और desktop में आप लोगों के पास एक file है word1 तो जैसे आप लोग इसको open करोगे तो यह open हो रहा है आप लोग देख सकते हो लेकिन जैसे यह open होगा आप लोग को क्या मांगेगा password यह क्या मांग रहा है password यह password देने से open होगा नहीं तो यह open नहीं होगा तो मैंने देद यह password 12345 जैसे आप लोग इसको करोगे तो आप लोग को जो फाइल है वह यहां से ओपन हो जाएगा तो गाइस यह है प्रोसेस कैसे आप लोग पासवर्ड दे सकते हो अगर पासवर्ड नहीं चाहिए आप लोग को फिर सेव वाला ओप्शन में जाना है फाइल सेव सब्सक्राइब थो तो य तो यह प्रोसेस केसे आप लोग एक फाइल को प्रोटेक कर सकते हो अगर चाहतो कि कभी अगर फाइल को ऑपन किया जाए तो उपलोग कर सकते हो अगर चाहतो कि कोई फाइल को पर सके लेकिन उसमें कोई इडित ना कर सके इन देट केस अप लोग उसको रेश्ट्रीक देटिंग भी कर सकते हो तो यह था हम लोग के लिए compare and protect group मैं आशा करते हैं कि आप लोग को हर इक चीज इन डीटेल में समझ में आ गया होगा तो with this जो हम लोग का review tab है वो हो जाता है खतम and then हम लोग start करेंगे with our next tab जो की है view so as of now guys आप लोग को यह फिर से practice करना है जैसे आप लोग का practice कतम हो जाता है आप लोग next वीडियो में जा सकते हो जहां पर हम लोग discuss करेंगे view tab so as of now take care and good bye